nirjala ekadashi पर करे चमत्कारी उपाय से मनोवांछित फल की होगी प्राप्ति, कार्यों में मिलेगी सफलता। और जानेंगे कि कब है nirjala ekadashi, शुभ मुहूर्त, सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। और जो भी भक्त इस वीडियो को अंत तक देख लेगा और इस चैनल Yt Ps Mind को सब्सक्राइब कर लेगा, माता रानी उसके घर दौड़ी चली आएगी और सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। चलिए जानते हैं पूरी जानकारी। ekadashi तिथि जगत के पालनहार भगवान विष्णु को समर्पित है। ज्योतिष शास्त्र में nirjala ekadashi के उपाय
के बारे में बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि इन उपाय के द्वारा जातक को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है, साथ ही सुख और सौभाग्य में वृद्धि होती है। आइए जानते हैं nirjala ekadashi के उपाय के बारे में। सनातन धर्म में ekadashi व्रत का अधिक महत्व है। यह व्रत हर माह के कृष्ण और शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को किया जाता है। ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi को nirjala ekadashi के नाम से जाना जाता है। यह ekadashi व्रत 18 जून को है। धार्मिक मान्यता है कि nirjala ekadashi के दिन जगत के
पालनहार भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की विशेष पूजा अर्चना करने से जातक को शुभ फल की प्राप्ति होती है। ज्येष्ठ माह अधिक गर्मी होती है, तो ऐसे में nirjala ekadashi के दिन लोगों को जल पिलाएं, ऐसा करना शुभ माना जाता है। अगर आपको जीवन में तरक्की नहीं मिल रही है तो ऐसे में nirjala ekadashi पर भगवान विष्णु को मिश्री और मक्खन का भोग लगाएं। साथ ही सच्चे मन से श्री हरि श्री हरि मंत्र का जप 108 बार करें। इससे जातक को कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। nirjala ekadashi के दिन भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा कर
और फल, मिठाई, पंचामृत का भोग लगाएं। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होंगी। मान्यता है कि इस उपाय को करने आय में वृद्धि होगी। आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए nirjala ekadashi पर भगवान विष्णु का सच्चे मन से कच्चे दूध में केसर मिलाकर अभिषेक करें। इससे श्री हरि प्रसन्न होंगे, साथ ही सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि 17 जून को प्रातःकाल जो चार बजकर तैंतालीस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन यानी 18 जून को सुबह जो छह बजकर चौवालीस मिनट पर समाप्त होगी। ऐसे में nirjala ekadashi व्रत 18 जून को किया जाएगा। nirjala ekadashi को भीमसेनी ekadashi भी कहा जाता है। इस दिन भगवान विष्णु के साथ मां लक्ष्मी की पूजा की जाती है और व्रत रखा जाता है। इस व्रत के पुण्य एस व्रती को अमोघ फल की प्राप्ति होती है, साथ ही आय और सौभाग्य में वृद्धि होती है। nirjala ekadashi के उपाय: आर्थिक तंगी से निजात।
अगर आप आर्थिक तंगी से छुटकारा पाना चाहते हैं तो nirjala ekadashi के दिन स्नान ध्यान के बाद विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा करें। पूजा के समय जगत के पालनहार और मां लक्ष्मी को एकाक्षी नारियल अर्पित करें। इस उपाय को करने से मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है, जिससे व्यक्ति के सभी दुख दूर हो जाते हैं और माता रानी के संग विष्णु भगवान भी खुश होते हैं। जो भी भक्त इस वीडियो को समय निकालकर अंत तक देख लगा, सच में भगवान विष्णु जी सारे कष्ट दूर कर देंगे। विष्णु जी की कृपा। किसी भी प्रकार की धन संबंधी की समस्या को दूर करने के लिए nirjala ekadashi के दिन भगवान विष्णु को तुलसी की मंजरी अर्पित करें। इस उपाय को करने से व्यक्ति पर भगवान विष्णु की विशेष कृपा बरसती है। ध्यान रखें कि ekadashi तिथि पर तुलसी के पत्ते या मंजरी अर्पित करें। इस उपाय को करने से व्यक्ति पर भगवान विष्णु की विशेष कृपा बरसती है। ध्यान रखें कि ekadashi तिथि पर तुलसी के पत्ते या मंजरी न तोड़ें। भगवान विष्णु को अर्पित करने के लिए एक दिन पहले ही तुलसी मंजरी तोड़कर रख लें। मनचाहा जीवन साथी। अगर आप मनचाहा जीवन साथी पाना चाहते हैं तो nirjala ekadashi के दिन पूजा के समय भगवान विष्णु को तुलसी के पत्ते अर्पित करने चाहिए। पूजा के समय भगवान विष्णु से आय और सौभाग्य में वृद्धि की कामना करें। हर समस्या से छुटकारा। जगत के पालनहार भगवान विष्णु एवं देवी लक्ष्मी को चावल की खीर प्रिय है। ऐसे में nirjala ekadashi पर पूजा के समय भगवान विष्णु को अखंडित चावल बिना टूटे हुए और गुड़ से बनी खीर भोग में अर्पित करें। इससे लक्ष्मी नारायण जी शीघ्र प्रसन्न होते हैं और आपकी हर प्रकार की समस्या को दूर कर देते हैं। इस व्रत को कठिन इसलिए कहा जाता है क्योंकि ज्येष्ठ महीने की गर्मी में इस व्रत के दौरान पानी नहीं पिया जाता, इसीलिए यह व्रत गर्मी के समय में तपस्या से कम नहीं है। इस व्रत में अन्न जल दोनों ग्रहण नहीं करते, इसीलिए इस ekadashi को महत्वपूर्ण माना जाता है। अगर आप साल भर में पड़ने वाली ekadashi के व्रत को नहीं रख पाते तो मात्र एक nirjala ekadashi का व्रत रखने से आप साल भर की एकादशियों का पुण्य कमा सकते हैं। nirjala ekadashi पर राहगीरों को पानी जरूर पिलाएं। इस दिन जल से जुड़ी चीजों का दान बहुत शुभ माना जाता है। राहगीरों को पानी, शरबत, मटका, पंखा दान में दें या इसकी व्यवस्था करें। जीवन में उन्नति पाने के लिए अपनी जेब में पीले रंग का रूमाल जरूर रखें या पीला कपड़ा।
धन संपदा के लिए nirjala ekadashi पर करें ये उपाय, मां लक्ष्मी की प्राप्त होगी विशेष कृपा। nirjala ekadashi के दिन कुछ खास उपाय करके भगवान विष्णु के साथ मां लक्ष्मी की कृपा पा सकते हैं। इसके साथ ही हर क्षेत्र में सफलता और सुख समृद्धि का भी वरदान मिल सकता है।
निर्जला एकादशी पर करें ये खास उपाय, कौड़ी का उपाय। निर्जला एकादशी के दिन माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए सात कौड़ियाँ लेकर हल्दी ने इन्हें रंग लें या फिर सात हल्दी की गांठ के साथ पीले रंग के कपड़े में बांधकर माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। इसके बाद विधि विधिवत पूजा करें। फिर इस पोटली को तिजोरी, अलमारी या फिर धन वाले स्थान में रख दें। पीपल के पेड़ की पूजा। मान्यता है कि एकादशी के दिन पीपल के पेड़ की पूजा जरूर करनी चाहिए। इसीलिए निर्जला एकादशी के दिन जल में थोड़ा सा दूध मिलाकर पीपल के जड़ में चढ़ा दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होगी और धन संपदा की प्राप्ति हो सकती है। तुलसी पूजा। एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में जल चढ़ाने की मनाही होती है। ऐसे में आप चाहे तो थोड़ा सा दूध चढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही घी का दीपक अवश्य जलाएं। करें विष्णु जी का अभिषेक। निर्जला एकादशी के दिन मां लक्ष्मी के साथ विष्णु जी का अभिषेक करना लाभकारी सिद्ध हो सकता है। करें इस मंत्र का जाप। निर्जला एकादशी के दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय के मंत्र का विधिवत जाप करें। इस मंत्र का जाप करने से मां लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त हो जाती है। भक्तों, समय निकालकर वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना है और सच्चे भाव से, भक्ति भाव से लिख दें जय बागेश्वर धाम महाराज की जय, श्री राधे कृष्णा जय हो तुलसी माता की। भक्ति भाव से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। निर्जला एकादशी के दिन करें पीले रंग के कपड़ा का ये उपाय जरूर करें, खुल जाएंगे तरक्की के द्वार, मिलेगा प्यार का साथ। ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष की निर्जला एकादशी का अपना एक महत्वपूर्ण स्थान है। कहते हैं कि जो व्यक्ति साल की सभी एकादशियों का व्रत नहीं कर सकता, वो निर्जला एकादशी का व्रत करके बाकी एकादशियों का लाभ भी उठा सकता है। एकादशी के दिन इन उपायों को जरूर करें। वन, अगर आप अपने घर परिवार को हर तरह के नज़र दोष से बचाए रखना चाहते हैं तो आपके परिवार में जितने सदस्य हैं उतनी संख्या में गोमती चक्र लें।
अब परिवार के सदस्यों का नाम लेते हुए उन गोमती चक्र की पूजा करें। पहले एक गोमती चक्र लेकर परिवार के किसी भी एक सदस्य का नाम लेते हुए उसकी विधि विधान से पूजा करें। फिर दूसरा गोमती चक्र लेकर परिवार के दूसरे सदस्य का नाम लेते हुए उसकी पूजा करें। इसी प्रकार आपके परिवार में जितने सदस्य हैं, एक एक करके उनका नाम लेते हुए उतनी ही संख्या में गोमती चक्र की पूजा करें और पूजा के बाद उन सबको एक पीले रंग के कपड़े में बांधकर मंदिर में एक तरफ रख दें। अगर आप किसी को अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं तो निर्जला एकादशी के दिन के दिन किसी पीले रंग के कपड़े पर चमकीला गोटा लगाकर उस पर थोड़ी सी खुशबू लगाकर श्री विष्णु जी को चढ़ाएं और भगवान के चरणों को छूकर प्रणाम करें।
फाइव, अगर आपकी कोई विशेष इच्छा है जिसे आप जल्द से जल्द पूरी करना चाहते हैं तो निर्जला एकादशी के दिन एक चंदन की खुशबू वाली धूप बत्ती भगवान विष्णु के आगे जलाएं और भगवान के इस मंत्र का 108 बार जप करें। मंत्र है ओम अम प्रद्युम्नाय नम। अगर आपके बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता है और आप उसके चलते थोड़े परेशान रहते हैं तो निर्जला एकादशी के दिन थोड़ा सा अक्षत यानी कुछ दाने चावल के लेकर पहले भगवान श्री विष्णु के मस्तक पर लगाएं, फिर ऊं नमो भगवते नारायणाय बोलते हुए वही अक्षत अपने बच्चे के माथे पर भी लगाएं। अपने करियर की बेहतरी के लिए और अपने आप को एक ऊंचे मुकाम तक पहुंचाने के लिए निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु को मक्खन मिश्री का भोग लगाएं और श्री विष्णु की मूर्ति या तस्वीर के आगे बैठकर 108 बार श्री हरि श्री हरि का जप करें। अपने दाम्पत्य जीवन में खुशहाली और मधुरता लाने के लिए निर्जला एकादशी के दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु की विधिपूर्वक पूजा करें और भगवान के इस मंत्र का 108 बार जप करें। मंत्र इस प्रकार है, ओम आन संकर्षणाय नम। अगर आप अपने से ज्यादा दूसरे व्यक्ति पर जल्दी विश्वास कर लेते हैं और उनके बहकावे में आकर अपना ही काम बिगड़ा लेते हैं तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए निर्जला एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में जल डालें और दोनों हाथों को जोड़ कर आशीर्वाद लें। एकादशी पर भगवान विष्णु तथा लक्ष्मी की पूजा कर उन्हें पीले चंदन और केसर में गुलाब जल मिलाकर तिलक करें। इसी तिलक से स्वयं भी तिलक लगाएं और काम पर निकलें। ऐसा करने से कार्य अवश्य पूर्ण होता है। एकादशी के दिन व्रत करें और उस दिन एक नारियल को थोड़ा सा काटकर उसमें बूरा और देसी घी मिलाकर भर दें। फिर इस नारियल को वापस बंद कर दें और किसी ऐसे स्थान पर मिट्टी में थोड़ा सा नीचे दबा दें जहां आसपास में चींटियों का बिल हो। जैसे जैसे चींटियां उस घी मिले बूढ़े और नारियल को खाएंगी, आपकी आर्थिक समस्याएं दूर हो जाएंगी। एकादशी के दिन डंठल वाले पान के पत्ते पर रोली अथवा कुमकुम से श्री लिखकर भगवान विष्णु को अर्पित करें। इसके बाद पूजा करें। पूजा पूर्ण होने के बाद इस पत्ते को लाल कपड़े में लपेटकर तिजोरी में रख लें। ऐसा करने से जल्दी नौकरी में प्रमोशन होता है। बिजनेस करने वालों के लिए भी नए अवसर खुलने लगते हैं। एकादशी पर भगवान कृष्ण को नारियल और बादाम का भोग लगाएं। पूजा के बाद इस नारियल और बादाम को छोटे बच्चों को खाने के लिए बांट दें। इस तरह लगातार 27 एकादशियों तक करने से हर इच्छा पूर्ण होती है। सनातन धर्म में किसी विशेष तिथि पर उपाय करने का महत्व है।
शास्त्रों के जानकार बताते हैं कि सनातन धर्म में मनाए जाने वाले पर्व तथा त्योहारों पर कुछ उपाय करने से शुभ योग बनते हैं, जिससे इंसान के कार्य सफल होते हैं तथा उनकी मनवांछित इच्छाएं पूरी होती हैं। मान्यताओं के अनुसार कुछ उपाय करने से देवी देवता प्रसन्न होते हैं तथा अपने भक्तों की मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। हिंदू धर्मशास्त्रों के अनुसार ekadashi तिथि बेहद शुभ होती है और इन तिथियों पर उपाय करना बेहद लाभदायक होता है। ekadashi व्रत श्री हरि को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है। इस दिन कुछ विशेष उपाय करने से दान पुण्य की प्राप्ति होती है। समस्त ekadashi व्रतों में सबसे महत्वपूर्ण और विशेष nirjala ekadashi मानी जाती है, जो ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष में पड़ती है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार nirjala ekadashi व्रत की शुरुआत महाभारत काल से हुई थी। कहा जाता है कि महाबली भीमसेन ने वेद व्यास जी के कहने पर ekadashi व्रत किया था। स्वयं वेद व्यास जी ने यह बताया था कि जो भक्त nirjala ekadashi व्रत करता है उसे समस्त ekadashi व्रतों का फल मिलता है। यह व्रत करने वाले व्यक्ति को भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलता है तथा उसे पुण्य की प्राप्ति होती है। गंगा जल से ऐसे करें स्नान। nirjala ekadashi पर सूर्योदय से पहले स्नान कर लें। स्नान करते समय अपने नहाने के पानी में गंगा जल डाल लें, इससे आप शुद्ध हो जाएंगे। कहा जाता है कि यह उपाय करने से तीर्थ स्नान का फल मिलता है। इन चीजों का करें दान। मान्यताओं के अनुसार nirjala ekadashi पर व्रत करने वाले जातकों को वस्त्र, तिल, धन, फल और मिठाई का दान किसी गरीब को, जरूरतमंद को या मंदिर में करना चाहिए। इस दिन करें तर्पण। पितरों के लिए तर्पण करना इस दिन लाभदायक होता है। आप इस दिन अपने घर में पूजा करें या किसी मंदिर में पूजा करके हार, फूल आदि चढ़ाएं और प्रसाद बांटें। मां पार्वती को चढ़ाएं सुहाग की चीजें। इस दिन भगवान विष्णु के साथ भगवान शिव की पूजा भी की जाती है। nirjala ekadashi पर भगवान शिव तथा माता पार्वती की पूजा करके घी को दिया जलाएं और सच्चे मन से प्रार्थना करें। इस दिन माता पार्वती को सुहाग की चीजें अवश्य चढ़ानी चाहिए। इन शास्त्रों का करें पाठ। nirjala ekadashi व्रत पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करें और रामायण, सत्यनारायण की कथा, विष्णु पुराण आदि का पाठ करें। शिव मंदिर में यह चीजें करें अर्पित। इस दिन भगवान शिव की पूजा करना बहुत शुभ माना जाता है। nirjala ekadashi पर भगवान शिव के मंदिर में सीताफल, नारियल, सुपारी, बिल्व फल, मौसमी फल आदि चीजों को अर्पित करें। अगर किसी कारणवश nirjala ekadashi व्रत टूट जाए तो घबराने की जरूरत नहीं है।
शास्त्रों में इसका भी उपाय बताया गया है। ekadashi व्रत टूटने पर उपासना करते हुए क्षमा याचना करनी चाहिए। अपनी भूल का प्रायश्चित्त करते हुए भविष्य में उस भूल की पुनरावृत्ति न करने का संकल्प ग्रहण करें। व्रत खंडित होने पर विधि अनुसार उपाय करें। nirjala ekadashi व्रत टूटने पर क्या करें? सर्वप्रथम पुनः सवस्त्र स्नान करें। भगवान विष्णु की मूर्ति का दुग्ध, दही, मधु तथा शक्कर से युक्त पंचामृत से अभिषेक करें। श्री हरि भगवान विष्णु की षोडशोपचार पूजा करें। प्रभु से क्षमा याचना करते हुए ये मंत्र बोलें। मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम जनार्दन, यत्पूजितम मया देव परिपूर्ण तदस्तु मे। ओम श्री विष्णवे नमः। क्षमा याचनाम समर्पयामि। गौ, ब्राह्मण और कन्याओं को भोजन कराएं। व्रत भंग होने पर भगवान विष्णु के द्वादशाक्षर मंत्र ए यू एम नमो भगवते वासुदेवाय का यथाशक्ति तुलसी की माला से जप करें। कम से कम ग्यारह माला अवश्य करें। भगवान विष्णु के मंदिर में पुजारी जी को पीले वस्त्र, फल, मिष्ठान, धर्म ग्रंथ, चने की दाल, हल्दी, केसर आदि वस्तु दान करें। nirjala ekadashi व्रत कैसे करें? साल की सभी चौबीस एकादशियों में से nirjala ekadashi सबसे अधिक महत्वपूर्ण ekadashi है। बिना पानी के व्रत को निर्जला व्रत कहते हैं और nirjala ekadashi का उपवास किसी भी प्रकार के भोजन और पानी के बिना किया जाता है। उपवास के कठोर नियमों के कारण सभी ekadashi व्रतों में nirjala ekadashi व्रत सबसे कठिन होता है। nirjala ekadashi व्रत का महत्व। महर्षि व्यास जी ने कहा था कि एक दिन निर्जला रहने से मनुष्य पापों से मुक्त हो जाता है। जो मनुष्य nirjala ekadashi का व्रत करते हैं उन्हें मृत्यु के समय भयानक यमदूत नहीं दिखाई देते, बल्कि भगवान श्री हरि के दूत स्वर्ग से आकर उन्हें पुष्पक विमान पर बैठाकर स्वर्ग को ले जाते हैं। संसार में सबसे उत्तम nirjala ekadashi का व्रत है। इस व्रत के अंतराल में जो मनुष्य स्नान, तप आदि करते हैं उन्हें करोड़ पल स्वर्णदान का फल प्राप्त होता है। जो मनुष्य इस दिन यज्ञ, होम आदि करते हैं उसके फल का तो वर्णन भी नहीं किया जा सकता। nirjala ekadashi vrat katha। पौराणिक कथा के अनुसार महर्षि व्यास जी ने एक बार भीमसेन ने कहा, हे पितामह, भ्राता युधिष्ठिर, माता कुंती, द्रौपदी, अर्जुन, नकुल और सहदेव आदि ekadashi के दिन व्रत करते हैं और मुझे भी ekadashi के दिन अन्न खाने को मना करते हैं, लेकिन मैं भक्तिपूर्वक भगवान की पूजा कर सकता हूं और दान दे सकता हूं, पर भूखा नहीं रह सकता। इस पर महर्षि व्यास ने कहा, शास्त्रों में वर्णित है कि ekadashi के दिन अन्न नहीं खाना चाहिए। यदि आप नरक की यातनाएं नहीं भोगना चाहते और स्वर्ग जाने की इच्छा रखते हैं तो प्रत्येक माह की दोनों एकादशियों का पालन करें।
स्वर्ग प्राप्ति के लिए भीमसेन ने किया व्रत। महर्षि व्यास की बात सुन भीमसेन ने कहा, मैं एक दिन तो क्या एक समय भी भोजन किए बिना नहीं रह सकता, फिर मेरे लिए पूरे दिन का उपवास करना संभव नहीं है। अगर मैं प्रयत्न करूं तो साल में सिर्फ एक ekadashi का व्रत अवश्य कर सकता हूं। आप मुझे कोई एक ऐसा व्रत बतलाइए जिसके करने से मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो सके। क्यों कहते हैं इसे भीमसेनी ekadashi? महर्षि व्यास ने कहा, वृषभ संक्रांति और मिथुन संक्रांति के बीच में ज्येष्ठ माह की शुक्ल पक्ष की ekadashi आती है, उसका निर्जल व्रत करना चाहिए। इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए। भोजन करने से व्रत का नाश हो जाता है। सूर्योदय से सूर्यास्त तक यदि मनुष्य जलपान न करे तो उससे बारह एकादशियों के फल की प्राप्ति होती है। भीम ने nirjala ekadashi का व्रत किया और इसके फल स्वरूप वे स्वर्ग के अधिकारी हुए। भीम ने इस व्रत का पालन किया, इसलिए इसे भीमसेनी ekadashi भी कहा जाता है। निर्जला यानी यह व्रत बिना जल ग्रहण किए और उपवास रखकर किया जाता है, इसलिए यह व्रत कठिन तप और साधना के समान महत्व रखता है। हिंदू पंचांग अनुसार वृषभ और मिथुन संक्रांति के बीच शुक्ल पक्ष की ekadashi nirjala ekadashi कहलाती है। इस व्रत को भीमसेन ekadashi या पांडव ekadashi के नाम से भी जाना जाता है। पौराणिक मान्यता है कि पांच पांडवों में एक भीमसेन ने इस व्रत का पालन किया था और वैकुंठ को गए थे, इसलिए इसका नाम भीमसेनी ekadashi भी हुआ।